क्यूं एंडू टेट, इलॉन मस्क और रनाल्डो हमेशा अपने हातों को कुछ इस तरह से रखते हैं? आखिर क्यूं वर्ल्ड के कुछ बड़े-बड़े लीडर्स और इंफ्रेंशेल लोग अपने हातों को हमेशा एक पर्टिकुलर पोजिशन में रखते हैं? नहीं, ये सिर्फ उनका कोई तरीका नहीं है, बलकि दरसल इसके पीछे एक ऐसा राज छुपा हुआ है जिसे जानकर आप भी अपसे बैटते समय अपने हातों को इस तरह रखना शुरू कर दोगे और ये राज हमारी इंशियन्ट हिस्ट्री में 5000 साल से भी पहले से छुपा हुआ है, जिसे मुद्रास कहते हैं मुद्रास, कुछ ऐसे hand gestures, symbols और positions होते हैं जो आपकी body और mind की energy को सही जगे चैनलाइस करते हैं आयूर वेदा में कहा जता है कि cosmos और हमारी body पाँच elements से बनी है हवा, पानी, आग, जमीन और space एक healthy body के लिए इन पाँच elements का balance में होना बहुत ज़रूरी है अगर इन पाँचो elements में से कोई भी ज़दा हावी या फिर कमजोर हो जाएगा तो हमारी body में imbalance rate होने लगेगा जो हमें बिमारियों और परिशानियों की old ले जाएगा यहां पाँच elements है और हमारे पास पाँच अंगुलिया भी है आपकी हर एक अंगुली एक element को represent करती है आपका thumb fire element को दिखाता है आपकी index finger air element को show करती है आपकी middle finger space के लिए है आपकी ring finger zemین के लिए है और आपकी pinky finger पानी को दर्शाती है जब आप मुद्रास को use करके किसी एक purpose के लिए अपने हातों से कुछ gestures या symbols form करते हो वो इन पाँचों elements को balance कर देता है ताकि आपका focus आपके purpose पह रहे इसलिए मुद्रास को seal भी बोला जाता है जहां आप अपनी body और mind के energy को किसी एक purpose के लिए lock कर देते हो endutate, clown musk और ronaldo जिस मुद्रा का use करते हैं उसे कहते हैं उत्रा बोधी मुद्रा यहां आप अपने दोनों हातों को मिला कर सारी उंगलिया फोल्ड कर दो अपनी दोनों index finger को बाहर निकालो और जोडे रखो साथ ही अपने दोनों अंगुठों को भी बाहर निकाल कर पीछे की ओर ले जाओ और जोडे रखो इस मुद्रा को मुद्रा of the highest enlightenment मुद्रा कहा जाता है जिसे बुद्धा खुद परफॉर्म करते थे इसे use करने का सबसे बड़ा reason है यह आपके inner और outer awareness को बढ़ाता है आपके focus और concentration को बढ़ाने के साथ ही यह आपके दिमाग को चारों और चलने वाली चीजों से सतर करकता है यह आपके self confidence को बहुत ज़दा boost कर देता है अगर इस मुद्रा को long term तक practice करा जाए तो यह आपकी life से fear यानि डर, चिंता और stress को दूर करके आपको positive बनाता है साथी बहतर decision making और problem solving में भी मदद करता है जो आपकी personality को बदल कर रखतेगा यही reason है कि आप इन बड़े-बड़े celebrities को interviews देते time इस मुद्रा को perform करते हुए देखते हो जो उनके self confidence को boost करता है और आप notice कर पाते हो कि वो जो बोल रहे होते हैं बहुत confidence से बोल रहे होते हैं कई लोग इस मुद्रा को symbol of truth भी कहते हैं क्योंकि जब भी कोई इस मुद्रा में बात कर रहा होता है वो उसके confidence से ये show कर रहा होता है कि वो सच बोल रहा है आपने successful लोगों को एक और मुद्रा को perform करते हुए इस मुद्रा को perform करने के लिए अपने हाथों को अपने chest के सामने रखो ऐसे जहां आपके दोनों हाथ एक दूसरे से चिपके हुए होने चाहिए जैसे नमस्ते करते हुए करते हैं ना वैसे ही उसके बाद तीन long deep breaths लो और अपने हाथों को एक दूसरे से दूर कर दो जहां आपकी सिर्फ finger tips ही एक दूसरे से टच होनी चाहिए और सिर्फ अपने finger tips पे pressure को feel करो इस मुद्रा का नाम Hindu Goddess हाकीनी के नाम से लिया गया है संस्कृत में हाकीनी का मतलब होता है power या rule आयुर्वेद के according इस मुद्रा को perform करने से इनसान को अपने ही mind को control करने की power मिलती है scientifically भी देखा जाए तो हमारी अंगलियों में 3000 से भी ज़्यादा macno receptors होते हैं जो आपके brain के लिए एक तरह से highway का काम करते हैं जो neurons के जरिये आपके brain में अलग-लग signals पहुचाते हैं आपके उंगलियों के इनी macno receptors और brain के neuron connections का यूज करके जब आप इस मुद्रा को perform करते हो तो आपके brain की power बढ़ने लगती है जिससे आपको कई फायदे होते हैं ये आपकी memory को boost करता है आपका brain ज़ादा energized feel करता है clarity को बढ़ाता है और creativity को भी develop करता है लेकिन नगर आपको focus और concentration करने में दिक्कत होती है तो ये next मुद्रा ज़रूर शुरू कर दो ध्यान मुद्रा आपने ज़दतर monks को कुछ इस तरह बैटे हुए देखा होगा जब भी कोई meditation करता है या अपने mind को relax करने की practice करता है तो उससे अपने हातों को इस position में रखने के लिए कहा जाता है ये है ध्यान मुद्रा जिसे concentration मुद्रा के नाम से भी जाना जाता है इससे practice करने के लिए सबसे पहले comfortable होकर बैट जाओ अपने हातों को नीचे रखो जहां आपका right hand आपके left hand के उपर होना चाहिए और thumbs एक दूसरे से touch होने चाहिए इस तरह से आपका thumb fire element को show करता है इस मुद्रा को perform करते वक्त आपके दोनों thumbs एक दूसरे से मिल जाता है वहीं बाकी सारे elements rest पे होते हैं यह आपको एक deep meditative state में पहुचाने में बहुत help करता है इस मुद्रा से आपको कई फायदे होते हैं यह आपके calm mind को promote करता है आपके concentration को बढ़ाता है और आपके mind में unnecessary thoughts आने से रोकता है अब next है कुबेर मुद्रा इस मुद्रा को god of wealth कुबेर के लिए dedicate करा गया है इसे perform करने के लिए अपने एंगुठे की fingertip को अपने index finger और middle finger की tip से चिपका दो जहां हलकासा pressure भी बने बाकी दोनों fingers को अपने palm पे rest करने दो अगर आप इस मुद्रा को हर दिन 10 से 15 minutes सक practice करोगे तो long term में आपको इसके कई benefits देखने को मिल जाएंगे ये आपकी body में blood circulation को बढ़ाएगा आपके heart तक ज़्यादा blood को pump करके body के हर एक part तक ले जाएगा ये आपकी memory power और concentration को increase करके आपके brain power को बढ़ाएगा इस मुद्रा को practice करने से आपका mind open होने लगेगा ज़रूर करना चिन मुद्रा और ग्यान मुद्रा इसे gesture of consciousness भी कहा चाता है ये मुद्रा है ग्यान और wisdom के लिए अगर आपने notice किया होगा तो meditation के दोरान भी हमें ऐसे बैठना सिखाया चाता है जहां हमारे हाथ इस position में होते हैं इससे practice करने के लिए अपनी सारी उंगलियों को एक दम सीधा रखो बस अपनी index finger और thumb की tips को एक दूसरे से touch कर दो दोनों उंगलियों के बीच इतना pressure होना चाहिए जितना आप एक paper पकड़ने के लिए use करते हो संस्कृत में चिन का मतलब होता है consciousness और ज्यान का मतलब होता है knowledge इस मुद्रा के दौरान हम अपने fully conscious brain को access कर पाते हैं ये आपके air element और fire element को एक करके आपकी awareness को increase कर देता है समुद्रा इसे करने के लिए अपने हाथों को सीधा रख के अपने thumb को अपनी pinky finger की ओर ले जाओ फिर अपनी बाकी उंगलियों को thumb के उपर लाके रख दो जब भी आप सांस अंदर लो तो इसी तरह अपनी उंगलियों को close करते जाओ जैसे ही आप सांस छोड़ो अपने हाथ को खोलते जाओ इस process को 10 से 15 मिनट तक practice करो जैसे ही आप अपने हाथों को खोलने लगोगे imagine करो कि आपके अंदर से सारी परेशानिया सारा दुख, सारे fears धीरे धीरे आपकी body से निकल रहे हैं इस exercise को कम से कम साथ बार repeat करो इस मुद्रा को Taoist monk के leader Kim Thorn ने discover करा था वो कहते हैं यह मुद्रा आपके अंदर की sadness को ले जाता है आपके डर को खतम कर देता है यहां तक कि आपके depression को भी overcome करने में help करता है यह आपकी personal magnetism और mental power को बढ़ाता है गनेश मुद्रा गनेश मुद्रा एकलौता ऐसा meditative hand gesture जो आपके chest muscles को strong बनाने में help करता है इस मुद्रा में आपकी fingers आपके दिल के सामने आके interlock हो जाती है और कहा जाता है कि यह आपकी life की problems को दूर करके आपकी नई opportunities देखने की power को बढ़ाता है इसलिए इससे obstacle remover मुद्रा भी कहा जाता है meditation के दौरान गनेश मुद्रा आपका सारा focus आपकी body के center पे ले आता है यानि आपके दिल पे जो कि heart chakra को open करके आपके दिल में love और compassion बढ़ाता है गनेश मुद्रा practice करने के लिए सबसे पहले एक meditative pose में बैठो जहां आपकी कमर सीधी हो, shoulder पीछे और chest बाहर की तरफ हो अपने left hand को chest के सामने लाके अपने right hand से इस तरह मिला दो अब अपने दोनों हातों को opposite direction में खीचो इस मुद्रा को practice करने से आपकी body का metabolism बढ़ता है यह आपके heart को open करके आपके अंदर love और kindness जैसी feelings को बढ़ाता है और आपको neck और shoulder pain में आराम देता है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करके हमेज़ support करो और bell notification on कर लिजिएगा तक आप आने वाली वीडियोस मिस न कर पाओ थैंक यू फर वाचिंग